आशीष ने अपनी मेहनत से बहुत तरह की परिस्थितियों पे विजय प्राप्त की है। इनका nda बैच में इन्होंने काफ़ी बढ़िया मेहनत की थी, है ना, बहुत ही बढ़िया इन्होंने मेहनत की थी। और उस मेहनत के बाद कई बार ऐसा होता है कि जो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे हमारे पास आते हैं उनकी अंग्रेज़ी थोड़ी सी कमज़ोर रहती है, है ना। ये कई बार ये मैंने बड़ा कॉमनली देखा है। मैं उनको भी कहता हूँ देखो अगर अपना बेस्ट दोगे तो सिलेक्शन नामुमकिन तुम्हारा भी नहीं है।
जो सर पढ़ाते थे पहले उसको रिवाइज़ करता था। उसके बाद मैंने एक जो आती है सॉल्ट पेपर की बुक आती है वो मैंने ख़रीद ली थी। सॉल्ट पेपर से जो भी सब्जेक्ट हो जाते थे, जो चैप्टर हो जाते थे उनके क्वेश्चन उसमें देखता था। और अब भी जब तक मैंने कोचिंग पढ़ता रहा उसके बाद भी मैंने वो छोड़ी नहीं। जितने सर जिस टॉपिक को पढ़ा देते थे उस टॉपिक के क्वेश्चन उसमें ढूंढता था, करता था, सर से डाउट पूछता था। ऐसा नहीं मैथ्स के ही, सारे सब्जेक्ट के, इंग्लिश हो गया, फिजिक्स हो गया, मैथ्स हो गया। और
मोबाइल से दूरी रखनी चाहिए या मोबाइल पे टाइम लगाना चाहिए? मतलब किस तरीके से तुम मोबाइल का कंट्रीब्यूशन मानते हो अपने सिलेक्शन में? जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज हमारे बीच में बहुत ही मेहनती विद्यार्थी अवेलेबल हैं। ये हमारे साथ nda बैच में थे और इन्होंने अपनी मेहनत से कई तरह की परिस्थितियों पे विजय प्राप्त की है। मैं चाहूँगा ये अपने बारे में खुद ही बताएं।
थैंक यू सर, मेरा नाम Ashish Kumar है और मैं एन बी इंस्टीट्यूटन इंस्टीट्यूशन से पढ़ा हूँ। मैंने यहाँ पे nda के लिए तैयारी की थी और मैंने लॉकडाउन के बाद सर से आके एन बी इंस्टीट्यूशन में पढ़ाई की थी। मेरा इलेवन ट्वेल्थ लॉकडाउन में निकल गया था और मेरा इंटरमीडिएट जो हुआ है मैं यूपी बोर्ड से पढ़ा हुआ हूँ, हिंदी मीडियम से। तो सर के पास आके मुझे बहुत प्रेरणा मिली और सर सर ने मुझे बताया भी कि यूपी बोर्ड से हो तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है, तो आराम से आप तैयारी कीजिए। nda नहीं तो और बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, एयरफोर्स हो गया, नेवी, एनडीए, nda तो है ही, कोस्ट गार्ड हो गया, बहुत सारे एग्ज़ाम होते हैं वो उनमें हो सकता है। तो मैं लगातार करता रहा, भले ही मेरा nda में नहीं हुआ तो मैं तैयारी छोड़ा नहीं, इस एन बी इंस्टीट्यूट से लगातार जुड़ा रहा, सर से मैथ पढ़ता रहा और भी सारे टीचर थे उनसे मैं पढ़ता रहा। तो धीरे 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 मैं करता रहा। फिर मैंने नेवी का फर्स्ट अटैम्प्ट दिया था जुलाई दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस में, तो उसमें मेरा सिलेक्शन हुआ और उसके बाद मेरा मेडिकल पेपर हुआ सेकंड स्टेज का, उसमें मैंने सब क्लियर हुआ।
ओके, आइए बाकी की बातें बैठ के करते हैं। बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ के आराम से करते हैं। तो आशीष ने अपनी मेहनत से बहुत तरह की परिस्थितियों पे विजय प्राप्त की है। इनका nda बैच में इन्होंने काफ़ी बढ़िया मेहनत की थी, है ना, बहुत ही बढ़िया इन्होंने मेहनत की थी। और उस मेहनत के बाद कई बार ऐसा होता है कि जो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे हमारे पास आते हैं उनकी अंग्रेज़ी थोड़ी सी कमज़ोर रहती है, है ना। ये कई बार ये मैंने बड़ा कॉमनली देखा है। मैं उनको भी कहता हूँ देखो अगर अपना बेस्ट दोगे तो सिलेक्शन नामुमकिन तुम्हारा भी नहीं है। हाँ, सीबीएसई वाले बच्चों के साथ थोड़ा सा एक प्लस पॉइंट होता है, सीबीएसई आईएससी के पास एक प्लस पॉइंट ये होता है कि उनकी इंग्लिश रिलेटिवली अच्छी होती है, लेकिन मेहनत से सफलता हासिल होती है, ये बात आपके सामने है, ठीक है। इनकी एज थी तो लास्ट अटेम्प्ट ही था इनका nda का, वहाँ पे नहीं चूक गई, रह गए, लेकिन निरंतर अपनी मेहनत से फिर इन्होंने इंडियन नेवी में एसएसआर पद पे इनकी फाइनल ज्वाइनिंग आ रही है। अप्रैल में ज्वाइनिंग है बेटा? अप्रैल में ज्वाइनिंग है। तो अब मैं इनसे कुछ सवाल करूंगा। ये जो सवाल जवाब होगा, ये इसका मेन उद्देश्य ये है कि अब जो और बच्चे हैं जो कि कहीं से भी तैयारी कर रहे हैं, राइट, बिकॉज मुझे उम्मीद है ये यूट्यूब पे जब जाएगा तो कई बच्चे इसको देखेंगे, तो उन तक एक पॉजिटिव मैसेज ये मैं देना चाहता हूँ आशीष जी के माध्यम से कि आप मेहनत करें और किस दिशा में मेहनत करें, फ़ोन से कैसे दूरी रखें, है ना। एक ये भी आज का मुद्दा मैं ज़रूर से इनके सामने रखूंगा कि भाई फ़ोन से कैसे दूरी रखें, फिजिकल तुम्हारा कितना रोज़ का वर्कआउट होना चाहिए, पढ़ाई में कितना समय तुम्हें देना चाहिए, तुम्हारा रूटीन कैसा होना चाहिए ताकि तुम सिलेक्शन की तरफ बढ़ो, ठीक है। तो सबसे पहला सवाल आशीष मैं आपसे ये करूंगा कि जब आप बहेड़ी से बरेली आए थे तो जब आपने nda कोचिंग ज्वाइन कर लिया था उस समय आपका क्या रूटीन था? जब आप पढ़ाई तैयारी कर रहे थे nda की, उस समय आपके क्या रूटीन था, ये बताइए।
सर उस टाइम तो मैंने नया नया कोचिंग ज्वाइन किया था।
यही लगा लो, कोई दिक्कत नहीं, आराम से तो आप लगा लो, बेफिक्र होके बोलो। हाँ
सर उस टाइम मैंने नया नया कोचिंग भी ज्वाइन किया था, तो पहली बात तो मैं रेगुलर कोचिंग आता था, सर से एक्स्ट्रा क्लासेस भी लेता था, बिकॉज मेरा जो इलेवन ट्वेल्थ था वो कोरोना में हो गया था। और मैं सुबह सुबह मतलब फिजिकल पे भी थोड़ा ध्यान देता था, टहलना हो गया, खेलना हो गया। सर से लगातार पढ़ता रहा, रेगुलरिटी बनाता रहा, जो सर पढ़ाते थे class notes होमवर्क उसको करता रहा और रिवाइज लगातार करता रहा। मतलब कभी ऐसा नहीं कि आज छोड़ दिया या छोड़ दिया, एक सब्जेक्ट नहीं छोड़ दिया तो उसको बाद में कर लेंगे, सब सब्जेक्ट को लगातार साथ साथ लेके चला।
एक दूसरा जो सवाल है जो मैं चाहता हूँ ज़रूर से बच्चे इस बात को समझें, मोबाइल से दूरी रखनी चाहिए या मोबाइल पे टाइम लगाना चाहिए? मतलब किस तरीके से तुम मोबाइल का कंट्रीब्यूशन मानते हो अपने सिलेक्शन में? क्या मोबाइल से दूरी बना के सिलेक्शन होती है, किताबों से दोस्ती करके, या कोई और? मैं गलत समझता हूँ, मुझे इस बात को ज़रा बच्चों के लिए सही सही बताओ।
नहीं सर, ऐसा नहीं है, मोबाइल से दूरी तो रखना ही चाहिए। मोबाइल का यूज़ मैं ज़्यादातर तब करता था जब मुझे कहीं पे डाउट होता था या मैं सर के पास अवेलेबल नहीं हो पाता था, तो मोबाइल पे मैं देखते लेता था कि इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है। हाँ, पढ़ाई के टाइम मैं मोबाइल से ज़्यादातर दूरी बनाने की कोशिश करता था।
ज़्यादा उसमें टाइम स्पेंड होता है सर, उसमें सोशल मीडिया है, बहुत सारी चीज़ें हैं।
बिल्कुल सही।
हाँ।
अच्छा, रोज़ का जो आपका टारगेट होता था पढ़ने का, है ना, ये भी एक पढ़ने का बड़ा इंपॉर्टेंट रूल होता है कि रोज़ का जो है स्टूडेंट्स टारगेट एक लेके चलते हैं, है ना, कि मुझे दो घंटे पढ़ना है, मुझे चार घंटे पढ़ना है। दो तरह के विद्यार्थी मैं देखता हूँ अक्सर, मुझे पढ़ाते हुए सोलह सत्रह साल होने वाले हैं, सोलह साल हो गए, सत्रहवां साल चल रहा है। तो दो तरह के विद्यार्थी देखता हूँ, एक वो जो घड़ी देख के पढ़ते हैं कि हाँ मुझे चार घंटे सेल्फ स्टडी करनी है, एक घंटे मैथ्स पढ़ना है, एक घंटे जीएस पढ़नी है, दो घंटे इंग्लिश पढ़नी है, अपना अपना अलग सिस्टम रखता है। और एक दूसरे तरह के विद्यार्थी होते हैं जो डेली टारगेट लेके पढ़ते हैं कि मुझे मैथ्स के पचास सवाल लगाने हैं, इंग्लिश के पचास सवाल लगाने हैं, जीएटी के इतने लगाने हैं। तो कौन सा सिस्टम ज़्यादा कारगर है आपके ओपिनियन में, घंटे देख के पढ़ना कि क्वेश्चन का टारगेट लेके पढ़ना?
मैंने तो एक्चुअली ऐसा हुआ था सर, जो सर पढ़ाते थे पहले उसको रिवाइज़ करता था, उसके बाद मैंने एक जो आती है सॉल्ट पेपर की बुक आती है, वो मैंने ख़रीद ली थी। सॉल्ट पेपर से जो भी सब्जेक्ट हो जाते थे, जो चैप्टर हो जाते थे, उनके क्वेश्चन उसमें देखता था। और अब भी जब तक मैंने कोचिंग पढ़ता रहा उसके बाद भी मैंने वो छोड़ी नहीं। जितने सर जिस टॉपिक को पढ़ा देते थे उस टॉपिक के क्वेश्चन उसमें ढूंढता था, करता था, सर से डाउट पूछता था। ऐसा नहीं मैथ्स के ही, सारे सब्जेक्ट के, इंग्लिश हो गया, फिजिक्स हो गया, मैथ्स हो गया और जी के जी एस होगी, जो भी रागा होती है nda में, सबके क्वेश्चन देखता था और सबके पढ़ता था। और ऐसा नहीं कि आज पढ़ना है तो चार घंटे सिर्फ मैथ ही पढ़ना है, चार घंटे सिर्फ फिजिक्स पढ़ना है, सारे सब्जेक्ट को बराबर टाइम, सब सबका प्रैक्टिस सेट लगाना, सबके क्वेश्चन देखना, मोस्टली जितने हो जाते थे।
बहुत बढ़िया। फिजिकल के लिए किस तरीके से आपने तैयार किया अपने आप को?
फिजिकल के लिए ऐसा था, जैसे एक तो है रोज़ रोज़ रूटीन बनाना पड़ता है कि थोड़ा हाँ उठने में और रोज़ थोड़ा टहलने में, इससे ऐसा हेल्थ भी ठीक रहता है और फ्रेश होने के बाद थोड़ा लगता है हाँ पढ़ाई में भी थोड़ा अच्छा लगता था। उसके बाद मतलब रूटीन लगातार सा था। सुबह सुबह को मैं जाता था रनिंग वनिंग के लिए, छो छोड़ा नहीं था सर, लगातार घूमना फिरना दौड़ना जो भी होता था। हाँ।
बहुत बढ़िया। अब आपका जब आपकी ज्वाइनिंग आने वाली है एसएसआर की, तो अब आपका अगला टारगेट क्या है? क्या अब आप सेटिस्फाइड हैं कि हाँ भाई मुझे एक जॉब मिल गई, या कुछ और भी आप सोच रहे हैं?
नहीं सर, ऐसा है, ये अग्निवीर है, तो अग्निवीर में हम सबको पता ही है सर कि चार साल के लिए बोला है उन्होंने, तो ऐसा नहीं कि चार साल के लिए मैं सब कुछ पढ़ाई छोड़ दूँ या वगैरह। उसके बाद उसके बाद भी चांस होते हैं। लगभग मेरी अभी एज अठारह उन्नीस साल है, तो उन्नीस चार तेईस के बाद मैं क्या करूँगा, तो उसके लिए सर पढ़ना, रेगुलरिटी बनाए रहना, ऐसा नहीं कि पढ़ाई छोड़ दें अब तो मतलब सिलेक्शन हो गया है, तो सर उसके बाद भी चांस होते हैं, तो उसके बाद बहुत सारे चांस हैं, तो उसके लिए पढ़ते रहना ज़रूरी है। मार्कोस कमांडो भी आती है इसके बाद, नेवी के बाद, उसके लिए भी तैयारी करना ज़रूरी है। बहुत सारे एग्ज़ाम होते हैं।
बहुत बढ़िया।
हम्म।
और कुछ अपने जूनियर्स को एडवाइस देना चाहोगे?
यही एडवाइस है मतलब जितना हो सके फ़ोन से दूर रहना, सोशल मीडिया से दूर रहना। फ़ोन का यूज़ करना है तो मोस्टली डाउट के लिए या कोई क्वेश्चन पूछना है उसके लिए। और रेगुलरिटी ज़रूर रहनी चाहिए, रेगुलरिटी नहीं रहेगी तो कोई बात कोई फ़ायदा नहीं होगा उसका। इसलिए जो सब्जेक्ट पढ़ते जाओ रेगुलरिटी उसको रिवाइज़ करते जाओ, क्वेश्चन बैंक देखते जाओ और प्रैक्टिस सेट भी लगाते जाओ। फिर एनालाइज करो उसका कि मैंने क्या क्या किया, कितना टाइम हुआ। टाइमिंग भी बहुत ज़रूरी है और बिकॉज़ नेगेटिव मार्किंग भी होती है तो प्रेशर होता है टाइमिंग का भी, नेगेटिव मार्किंग का भी। तो हड़बड़ाना नहीं है, मतलब लगातार कंसिस्टेंसी लगा बना बनाए रखना है।
बहुत बढ़िया। सो व्यूअर्स, आप सबके लिए ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी कि आप जिस मर्जी बैकग्राउंड से हैं, अगर आप निरंतर मेहनत करेंगे तो आपको सफलता मिलेगी। nda यूपीएससी की एक ऐसी परीक्षा है कि बच्चा अगर टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ लेवल पे उसके बारे में सोचना और प्रयास करना शुरू कर दे, उसके लिए ईमानदारी से मेहनत करना शुरू कर दे, तो आगे आने वाले उसके बाद जितने भी एग्जाम्स होते हैं, मुझे लगता है उसकी तैयारी ऑलरेडी उसमें हो जाती है।
Yes sir.
तुम्हें इतना कुछ पढ़ना होता है nda में कि फिर उससे रिलेटेड तुम हर, मान लो एक परसेंट तुम रिटर्न निकाल लिए, एसबी में रह गए या किसी सेक्शन में तुम रह गए, तो तुम दूसरे आने वाले जितने एग्जाम्स हैं ना छोटे मोटे, जो लोग जिसके लिए दुनिया बहुत ज़्यादा परेशान है, यहाँ हमें एसएससी निकालना है, हमें जो है नेवी में कोई और परीक्षा निकालनी है, इंडियन आर्मी में कोई और परीक्षा निकालनी है, वो सब तो आप वैसे ही निकाल लेंगे। बस आप ईमानदारी से मेहनत कीजिए। अगर आप सही मार्गदर्शन में सही मेहनत कर सकते हैं तो टारगेट हमेशा अचीव होता है, ये हमने देखा है। मैं पूरे कॉन्फिडेंस से इस बात को आपके सामने रखता हूँ। तो धन्यवाद, जय हिंद, और बहुत बहुत धन्यवाद आशीष, तुमने अपना समय निकाला। तुम आगे बढ़ो, मैं चाहूँगा कि तुम ज्वाइन करो और ज्वाइन करने के बाद एक बार फिर आगे बताना कि वहाँ पे किस तरीके से वर्क कल्चर रहता है। थैंक यू, जय हिंद।